तो हेलो गाइस, कैसे हो आप? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग बढ़िया होंगे, मैं भी बढ़िया। सो गाइस, आप भी अपने घर में ब्रॉडबैंड कनेक्शन लगाने के लिए सोच रहे हो या आपने ब्रॉडबैंड कनेक्शन ले लिया है, आ, आपको जानकारी चाहिए राउटर के बारे में, तो बहुत दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था राउटर को लेके। आ, ऐसा बहुत सारा वीडियो मेरे चैनल पर है, अभी तक आपने उस वीडियो को नहीं देखा है आ, तो आई बटन पर मैं लिंक दे रहा हूँ, आप जाके उस वीडियो को चेकआउट कर लेना। सो गाइस, आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा धन्यवाद, क्योंकि उस वीडियो में आप लोग इतना अच्छा रिस्पॉन्स दिए कि क्या ही बताऊं। वीडियो के माध्यम से मेरे चैनल पर बहुत ही सारा ऐसा कमेंट आ रहा है कि भाई ये जो राउटर है इसमें क्या सिम लगता है, हम अपने फ़ोन के छोटे से सिम कार्ड को लगा के क्या इस राउटर का इस राउटर के मदद से इंटरनेट यूज़ कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में ये सब कुछ डाउट आपका मैं क्लियर कर दूंगा। आज की इस वीडियो में मैं आपसे ये बात करूंगा कि राउटर किस तरह का होता है, राउटर के अंदर सिम लगता है या फिर नहीं, अगर सिम लगाएंगे तो क्या होगा, अगर सिम नहीं लगाएंगे तो फिर क्या होगा। इस वीडियो में मैं यही सारा सवालों के लेके बात करूंगा और आपको ये बताऊंगा कि एक normal router versus four G router कौन सा आपके लिए बेस्ट रहेगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए, मैं हूं शोभन आपके साथ, आप देख रहे हो टेक ज्ञान यूट्यूब चैनल। तो चलिए आज का ज्ञान। तो इस वीडियो तक इतना दूर बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
बांटते हैं।
तो अभी से कर दीजिए वीडियो को बिग लाइक। सो गाइस, सबसे पहले बात कर लेते हैं कि अगर आप अपने घर में लगाए हो ब्रॉडबैंड कनेक्शन या लगाने के लिए सोच रहे हो तो आपको ज़रूरत पड़ेगी एक राउटर। तो गाइस, यहाँ पर आके बहुत सारा यूज़र ये पूछते हैं कि भाई हम कौन सा राउटर ले, आ, सिम वाला या फिर तार वाला। तो गाइस देखो, मार्केट में आपको दो तरह का राउटर मिल जाता है। फिलहाल दो जो राउटर है वो एक ही है, आ, लेकिन एक में आपको ओनली फॉर तार का सपोर्ट मिलता है जिसको हम बोलते हैं वायर कनेक्शन, और दूसरी तरफ आपको तार वाला कनेक्शन के साथ साथ सिम में लगाने का जगह भी मिलता है जिसको हम बोलते हैं फोर जी राउटर। तो गाइस, आज की इस वीडियो में मैं यही लेके बात करूंगा कि एक तरफ हो गया आपका तार वाला राउटर, दूसरी तरफ हो गया आपका फोर जी राउटर, कौन सा क्या काम करता है, कौन सा आपका क्या काम में आएगा और कौन सा आपके लिए बेस्ट रहेगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं तार वाला राउटर को लेके। ये जो राउटर है ये नॉर्मल राउटर है, बहुत सारा जगह पर आपके घर में पर्सनल यूज़ के लिए, ऑफिस में, कोई से भी पब्लिक वाईफाई पॉइंट पर आपको इस तरह नॉर्मल राउटर देखने को मिल जाएगा, जहां पर आप देखे हो छत में लगे एंटेना का तार उसमें प्लग इन होता है या कोई सा भी ब्रॉडबैंड कनेक्शन जो ऑप्टिक फाइबर केबल बाहर से आता है वो आके इसमें इन होता है। इस तरह से हमारा जो घर में राउटर है वो इंटरनेट उसमें इंटरनेट एक्सेस होता है और जिसकी वजह से हम अपने घर बैठे बहुत आसान तरीके से नॉर्मल राउटर के माध्यम से इंटरनेट को यूज़ कर सकते हैं। लेकिन गाइस, मार्केट में और एक तरह का राउटर आता है जिसको बहुत सारा लोग फोर जी राउटर भी बोलते हैं। तो गाइस, उसमें क्या होता है, तार लगाने का जगह भी है, अगर आप चाहते हो तो तार से भी उसे कनेक्ट कर सकते हो, अगर आप नहीं चाहते हो तो उसमें सिम लगा के भी आप यूज़ कर सकते हो। सो गाइस, ये जो राउटर का प्लान है पुराना एक प्लान है, क्योंकि जब नया नया फोर जी आया था तो जियो का जो फोर जी हॉटस्पॉट लॉन्च हुआ था वो आपको तो ज़रूर याद होगा। तो वहाँ पर जो लोगों का आ, मतलब थ्री जी या टू जी फ़ोन है, जो लोग जियो का मज़ा लेना चाहते हैं, उन लोगों के लिए जियो कंपनी ने वो फाइल लॉन्च किया था। एयरटेल का भी आया था शायद से। तो उसमें क्या होता था, फोर जी सिम लगा के आप बहुत आसान तरीके से एक फोर जी का रिचार्ज करके आपके टू जी या थ्री जी फ़ोन में फोर जी का मज़ा ले सकते थे। तो गाइस ये जो चीज़ है वो राउटर को देख के कॉपी किया गया था कि राउटर के अंदर सिम लगा के जो लोग अपने घर में टू जी या थ्री जी फ़ोन को चलाते थे उसको बहुत ही ज़्यादा हेल्प होती थी कि फोर जी वहाँ पर एक्सेस होता था राउटर में, और एक्सेस होने के बाद आपके फ़ोन में सीधा उसके एंटीना की मदद से कनेक्शन आता था, तो आपका टू जी या थ्री जी फ़ोन फ़ोन भी फोर जी हो जाता था। तो गाइस ये जो प्लानिंग है इसको इसको काम पर लगाते हुए आपके फ़ोन को फोर जी के साथ कनेक्ट किया जाता था। तो गाइस सेकंड पॉइंट पर बात करते हैं, एक तरफ नॉर्मल राउटर, दूसरी तरफ फोर जी राउटर, दोनों का काम क्या है। तो गाइस देखो, राउटर तो राउटर होता है। नॉर्मल राउटर के अंदर आपको सिर्फ तार लगाने का जगह मिलता है, आ, बाकी सिम लगाने का जगह आपको नहीं मिलता है। और दूसरी तरफ देखा जाए तो फोर जी राउटर के अंदर आपको तार लगाने का जगह भी मिलता है और दूसरी साइड में सिम लगाने का जगह भी मिलता है। तो अगर आप भी आज के ज़माने में फोर जी का फ़ोन यूज़ नहीं करते हो तो आप उस राउटर को परचेस कर सकते हो एंड करके वहाँ पर फोर जी सिम को इंस्टॉल करके बहुत आसान तरीके से आपके टू जी थ्री जी phone में फोर जी का मज़ा उठा सकते हो। गाइस नंबर तीन पर बात कर लेते हैं कि राउटर का स्पीड किसके मामले ज़्यादा बेहतर है। तो गाइस यहाँ पर मामूली सा चीज़ है। फॉर एग्जांपल मान लो आप ब्लूटूथ आप ब्लूटूथ से या वाईफाई कनेक्टर के एक तरफ से दूसरी तरफ अपना डेटा को ट्रांसफ़र कर रहे हो और दूसरी तरफ एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर केबल के माध्यम से आप डेटा को ट्रांसफ़र कर रहे हो। तो गाइस यहाँ पर आप एक चीज़ नोटिस करके देखिएगा कि जो केबल से डेटा ट्रांसफ़र हो रहा है वो बहुत ही जल्दी ट्रांसफ़र हो जा रहा है कंपेयर टू वाईफाई के मामले। जो केबल से कनेक्शन आएगा वो वेरी फास्ट होगा और जो वायरलेस तरीके से मतलब सिम को यूज़ करके आप करोगे वहाँ पर आपको थोड़ा सा कम स्पीड देखने को ज़रूर मिलेगा। लास्ट में बात करते हैं कि कौन सा राउटर आपके लिए बेस्ट रहेगा। सो गाइस अगर आप आज के ज़माने में फोर जी फ़ोन यूज़ नहीं करते हो तो आपके लिए मैं आपको रेफ़र करूंगा कि आप एक राउटर परचेस कर लो और उसमें एक सिम लगा लो, लगा के आप अपने टू जी या थ्री जी फ़ोन में बहुत आसान तरीके से फोर जी का मज़ा उठा सकते हो। इसके अलावा आप वाईफाई हॉटस्पॉट भी परचेस कर सकते हो जो जियो की तरफ से भी आता है, एयरटेल की तरफ से भी आता है, तो उसको वो कम खर्चे में मिल जाएगा। और फिलहाल देखा जाए तो उसके मामले एक राउटर ही बेस्ट रहेगा, क्योंकि आप बाद में अगर आप ब्रॉडबैंड सेटअप करना चाहते हो तो उसकी मदद से अपने घर में बहुत आसान तरीके से ब्रॉडबैंड सेटअप कर सकते हो। अगर आप चाहते हो एक प्रॉपर कनेक्शन आपके घर में हो तो मैं आपको रेफ़र करूंगा कि फोर जी राउटर को साइड में रखते हुए आप एक नॉर्मल राउटर परचेस करें, क्योंकि वहाँ पर आपको अगर आप ब्रॉडबैंड सेटअप कर रहे हो तो आपको ज़्यादा स्पीड की ज़रूरत होगा, ज़्यादा डिवाइस को आप कनेक्ट कर सकते हो। तो इसलिए आप मैं आपको रेफ़र करूंगा कि आप एक तार वाला एक नॉर्मल राउटर परचेस कर लो। तो गाइस यही था कुल एंड कम्प्लीटली फंडा। मैं जो इस वीडियो में मैं आपको सब कुछ बता दिया, यही रहता है एक तार वाला राउटर के अंदर और एक सिम वाला राउटर के अंदर। गाइस आज का जनता बहुत ही ज़्यादा समझदार है, तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको थोड़ी सी जानकारी मिल गई कि कौन सा राउटर आपको परचेस करना चाहिए, कौन सा राउटर आपके लिए बेस्ट रहेगा। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको थोड़ी सी जानकारी मिल गई। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो एक लाइक ज़रूर कर देना, नीचे मेरे चैनल टेक ज्ञानी को सब्सक्राइब तैयार ज़रूर से कर देना। तो मिलते हैं अगले वाली वीडियो में, तब तक के लिए सी you, good bye, जय हिंद, जय भारत।